दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अच्छी अच्छी अपडेट्स आप लोग के लिए ले आया हूँ, लेकिन हम लोग वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिएगा calvezilla Hindi चैनल को। और हाँ, मैंने 2006 मिस्टर ओलंपिया पे वीडियो डाल दिया अपने यूट्यूब चैनल पे, अगर आप लोग ने अभी तक नहीं देखी तो आप लोग जरूर जाके देखिए, बहुत ज़्यादा मेहनत लगी है उस वीडियो में और काफ़ी अच्छी भी बनी है मेरे हिसाब से। डेफिनेटली इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग वो वीडियो देखिएगा और बताइएगा कैसी लगी आप लोग। चलिए हम लोग ये वाली वीडियो शुरू करते हैं। तो हमारी सबसे पहली अपडेट और काफ़ी बड़ी अपडेट आती है SERJIO ओलिवियर जूनियर की तरफ से। SERJIO फाइनली हम लोग को स्टेज पे दिखने वाले हैं। काफ़ी टाइम से वो फंस चुके थे दुबई में एक एक्सीडेंट के चलते। वो एक्सीडेंट की वजह से SERJIO को परमिशन नहीं थी दुबई से निकलने की। लेकिन यहाँ पे एक बहुत ही ठोस खबर सुनने में आ रही है कि SERJIO आ चुके हैं यूएस में वापस। SERJIO ने इसी चीज़ को दर्शाते हुए एक अपनी पोस्ट भी डाली Instagram पे, मीम डाली है एयरपोर्ट पे जॉन सीना के डांस वाली। लेकिन ये चीज़ अब कंफर्म हो गई है कि SERJIO आ चुके हैं वापस से यूएस में और वो कॉम्पीट करने वाले हैं कल ही होने वाले कैलिफोर्निया प्रो में। और अब यहाँ पे कैलिफोर्निया प्रो का लाइनअप और बेहतर हो चुका है, बिकॉज इससे पहले कैलिफोर्निया का लाइनअप इतना तगड़ा नहीं था। हम लोग को अगर याद हो तो बहुत पहले यहाँ पे पैट्रिक मोर ने अनाउंस किया था कि वो कॉम्पीट करने वाले हैं, लेकिन उन्होंने भी शो से बैकआउट कर दिया था। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ हमें टोनियो बर्टन और बीफ स्टू वापस से दिखने वाले थे, जो कि हम लोग को अभी एक हफ्ते पहले न्यूयॉर्क प्रो में दिख चुके हैं। और यहाँ पे SERJIO वापस से आ गया। SERJIO एक बड़ा नाम है bodybuilding में और इतने टाइम वो दुबई में सिर्फ इसलिए थे कि वो अपनी फिजिक को आराम से इंप्रूव कर पाए। इस टाइम जैसा कि उन्होंने अपनी स्टोरी में बताया है, 280 पाउंड से ऊपर है वो और एकदम कंप्लीटली श्रेडेड है इस टाइम। अब जैसा कि अगर आप लोग को मालूम हो, प्लेन में ट्रेवल करने से बॉडी काफी ज्यादा वाटर भी होल्ड करती है, तो इस बात की तो गारंटी है यहाँ पे काफी ज्यादा वाटर भी होल्ड कर लिया होगा SERJIO की बॉडी ने। अब बचे हुए एक दिन में उनको पूरी पूरी कोशिश करनी है उस वाटर को फ्लश आउट करने की। और यहाँ पे मुझे जरूर लगता है कि SERJIO अपनी एक अमेजिंग फिजिक दिखाने वाले हैं। उनके अंदर motivation बहुत ज्यादा है इस टाइम एक अच्छी फिजिक दिखाने के लिए, बिकॉज अगर हम लोग को याद हो कब से नहीं खेल रहे हैं, जब से वो शॉन क्लेरिडर से हारे थे। एक तरीके से शॉन क्लेरिडर से हारने के बाद वो काफी ज्यादा डिसअपॉइंट हो गए थे। मतलब एक ऐसे बंदे ने आपको हरा दिया जो आपसे 100 पाउंड कम वे करता है। ये उनके लिए काफी ज्यादा एक डिसहार्टनिंग चीज थी। वैसे ऐसा उन्होंने खुल के कभी नहीं बोला था, लेकिन फिर भी उनकी पोस्ट से वो जैसे जैसे बातें बोलते थे उस चीज से हम लोग ये चीज समझ सकते हैं कि वो काफी ज्यादा शॉक में थे इस लॉस के बाद। अब यहाँ पे कैलिफोर्निया प्रो डेफिनेटली काफी इंटरेस्टिंग शो हो गया है। यहाँ पे सिर्फ SERJIO ही ने अनाउंस नहीं किया कि वो खेल रहे हैं, वैसे तो उन्होंने अनाउंस नहीं किया है, लेकिन पक्की पक्की खबर है कि वो खेल रहे हैं। यहाँ पे एक और बहुत ही बड़े bodybuilder टॉप 10 ओलंपियन ने अनाउंस कर दिया है कि वो खेलने वाले हैं यहाँ, जो है मोहम्मद शबान। जैसे कि हम लोग को मालूम है मोहम्मद शबान मिडिल ईस्ट से है। मोहम्मद शबान के अमेजिंग लेग्स हैं और मोहम्मद शबान भी काफी हद तक Hassan मुस्तफा जैसे ही एक bodybuilder है, जो कि काफी ह्यूज है, जिनके लेग्स काफी अमेजिंग है, लेकिन अक्सर वो अपनी कंडीशनिंग नेल करना मिस कर देते हैं। यहाँ पे मोहम्मद शबान के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज होगी अपनी कंडीशनिंग को नेल करके आना। अगर वो एक बार कंप्लीटली श्रेडेड होके आएंगे तो ये शो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग हो जाने वाला है और यहाँ पे फिर मजा आएगा असलियत में देखने में कि कौन यहाँ पे जीतेगा, क्योंकि तब कड़ी टक्कर होगी बॉडी बिल्डर्स के बीच। देखिए लास्ट शो न्यूयॉर्क प्रो काफी बड़ा शो माना जाता है, लेकिन टू बी वेरी ऑनेस्ट उतना अमेजिंग शो नहीं था न्यूयॉर्क प्रो। यहाँ पे जो टॉप 2 बॉडी बिल्डर्स थे न्यूयॉर्क प्रो में वही थोड़े इंप्रेसिव थे, बाकी सारे बॉडी बिल्डर्स उतने कुछ खास नहीं थे। लेकिन कैलिफोर्निया में शायद वो कहानी बदलने वाली है। कैलिफोर्निया में काफी अमेजिंग अब लाइनअप हो चुका है। अब मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ देखने के लिए कि क्या होने वाला है इस शो में।
और आप लोग भी ये मिस ना करें, उसके लिए ज़रूर चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए हम लोग चलते हैं अपनी नेक्स्ट अपडेट की। अब अभी मैंने Hassan मुस्तफ़ा की बात की तो चलिए हम लोग Hassan मुस्तफ़ा की बात कर लेते हैं थोड़ी सी। यहाँ पे Hassan मुस्तफ़ा ने अपनी ये दो अपडेट्स डाली हैं, जहाँ पे उन्होंने फाइनली अपनी बैक शो करी है और बैक काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव नजर आ रही है उनकी। यहाँ पे उतने ज़्यादा फ्लैट नहीं लग रहे हैं, डिस्पाइट इस चीज़ के कि उन्होंने अभी कुछ ही टाइम पहले बताया था कि वो जीरो कार्ब्स पे चल रहे हैं। Hassan मुस्तफ़ा के लिए एकदम परफेक्ट स्ट्रेटेजी है कि उनको जीरो कार्ब्स पे रखा जाए, क्योंकि Hassan मुस्तफ़ा की ऐसी बॉडी है जो कि कार्ब्स से बहुत ज़्यादा रिएक्टिव है। जैसे ही उनकी बॉडी में कार्ब्स जाते हैं उनकी बॉडी एकदम फूल के वाटरी हो जाती है। और यहाँ पे हम गुड काइंड ऑफ फूलने की बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे बैड काइंड ऑफ फूलने की बात कर रहे हैं, जहाँ पे बॉडी की लाइंस बिल्कुल ब्लर हो जाती है। इसीलिए टाइम एंड टाइम अगेन हम लोग ने देखा है Hassan मुस्तफ़ा की जो पीक होती है वो मिस हो जाती है। लेकिन इस बार नए कोच के अंडर है Hassan और इस बार नई स्ट्रेटेजीज को अपना रहे हैं और काफी हद तक अपडेट्स के माने तो उनकी स्ट्रेटेजी एकदम कंप्लीटली वर्क कर रही है। इस टाइम 100% Hassan मुस्तफ़ा हम लोग को एकदम श्रेडेड मॉन्स्टर नजर आने वाले हैं स्टेज पे। बस यहाँ पे Hassan मुस्तफ़ा को अपने मिड सेक्शन का काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखना होगा और अपनी पोजिंग डेफिनेटली बेहतर करनी होगी। और मेरे ख्याल से चैड निकल्स एक ऐसे कोच है जो कि डेफिनेटली उनको काफ़ी ज़्यादा मदद करेंगे पोजिंग में। और मैं यहाँ चाहता हूँ Hassan मुस्तफ़ा एक अच्छी पोजिंग के साथ ये शो जीत जाए, लेकिन इतना आसान नहीं होगा Hassan मुस्तफ़ा के लिए, क्योंकि यहाँ पे इयान वेलेयर भी आने वाले हैं। अभी भी इयान वेलेयर की फुल ब्लोन अपडेट हम लोग ने नहीं देखी है, जो कि ऐसा कम ही होता है कि इयान वेलेयर अक्सर अपनी अपडेट्स तुरंत तुरंत निकालते रहते हैं, लेकिन यहाँ पे उनकी अपडेट बिल्कुल भी नहीं देखने को मिल रही है। यहाँ पे सिर्फ एक अपडेट अभी उन्होंने रिसेंट में डाली है, जहाँ पे फोरआर्म को अगर हम लोग देखें तो वो तो भाई श्रेडेड लग ही रहा है, अब उसमें क्या ही बोलूं मैं ज़्यादा, लाइंस वाइंस दिख रही है, उसमें क्या ही बोलने ज़्यादा। लेकिन I think इस बार 100% इयान वेलेयर सरप्राइज करने वाले हैं। देखिए इससे पहले भी उन्होंने बोला था कि वो डिसअपॉइंटेड है अपनी ओलंपिया की परफॉर्मेंस से और वो फैंस को एक अच्छा पैकेज दिखाना चाहते हैं, शायद इसीलिए वो छुपा के रख रहे हो अपनी पूरी फिजिक, क्योंकि वो चाहते हो स्टेज पे सबको सरप्राइज करना। लेकिन यहाँ पे जैसे कि आप लोग ने वो कहावत जरूर सुनी होगी, हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, यहाँ पे दूसरा पहलू भी हो सकता है। यहाँ पे ये भी हो सकता है कि इस टाइम इयान वेलेयर अपनी फिजिक से उतने कंफर्टेबल ना हो, उतने कॉन्फिडेंट ना हो, इसलिए वो शायद अपनी फिजिक को उतना ज्यादा प्रेजेंट ना कर रहे हो ऑनलाइन। लेकिन देखिए हो कुछ भी सकता है, अगर ये दोनों बॉडी बिल्डर्स ऑन आए तो ज्यादा चांसेस रहते हैं यहाँ पे इयान वेलेयर के जीतने के, लेकिन शायद new and improved Hassan Mustafa उनको इस बार बीट कर दें। लेकिन जो होगा नेक्स्ट वीक तक हम लोग को पता ही चल जाएगा और आप लोग को पता है कि क्या करना है आप लोग को उसके लिए। हम्म, चलिए हम लोग चलते हैं अपनी नेक्स्ट अपडेट की तरफ। अब यहाँ पे हमारी अगली अपडेट आती है क्लासिक फिजिक की कैटेगरी से, जहाँ पे लोगन फ्रैंकलिन ने अपनी कुछ अपडेट्स डाली हैं। काफी टाइम से लोगन फ्रैंकलिन हम लोग को स्टेज पे नहीं दिखे थे और अभी भी अपने खेलने के लिए उन्होंने कोई ऐसा शो कंफर्म नहीं किया है। लेकिन ये अपडेट्स अगर हम लोग देखें, यहाँ पे अपडेट्स में उन्होंने अपनी बैक दिखाई है और बैक उनकी इस टाइम काफी ज्यादा थिक नजर आ रही है। इंप्रूवमेंट की बात करें तो यहाँ पे बहुत ज्यादा इंप्रूवमेंट नजर आ रही है उनकी फिजिक में, उनकी वीटे पर और ज्यादा एक्सट्रीम नजर आ रही है, मतलब काफी अच्छी नजर आ रही है। और फाइनली शायद वो इस टाइम वो थिकनेस ऐड कर चुके हैं अपनी फिजिक में जो मच नीडेड थी, जिसके बारे में लोग बोलते थे कि अगर वो थिकनेस ऐड कर लें तो शायद वो CBUM के बगल में आके खड़े हो जाएंगे। और देखिए टॉप कंटेंडर में लोग लोगन फ्रैंकलिन को नहीं गिनते हैं, लेकिन लोग भूल जाते हैं कि लोगन फ्रैंकलिन कितने अच्छे हैं। एक्चुअली में उनके पास रूम है इंप्रूव करने का और एक्चुअली में उनका स्ट्रक्चर बहुत अच्छा है। यहाँ पे अगर कोई इंसान अगला मिस्टर ओलंपिया बन सकता है तो मोस्ट प्रॉब्ली लोगन फ्रैंकलिन बन सकते हैं because of his outstanding structure. यहाँ पे हम लोग को ऐसा भी होते हुए दिख सकता है कि रामोन डिनो को बहुत पीछे छोड़ के वो एकदम ही फ्रंट लाइन में आके खड़े हो जाए, वो एकदम ही CBUM के बगल में आके खड़े हो जाए और शायद CBum को भी डिफीट कर सकें, क्योंकि इस टाइम इंप्रूवमेंट तो बहुत ही अमेजिंग नजर आई है उनकी बैक में, लेकिन ऑफ सीजन और इन सीजन बहुत डिफरेंट रहता है, इसलिए अभी ज्यादा स्पेकुलेशन करना सही नहीं होगा। जैसा होगा उस टाइम हम लोग जरूर देखेंगे। और मैं एक्साइटेड हूँ काफी ज्यादा लोगन FRANKLIN को फाइनली स्टेज पे देखने में। दोस्तों क्लासिक एथलीट्स पे ही रहते हुए हमारी अगली अपडेट आ जाती है माइक समरफेल्ड के ऊपर, जो कि बहुत ही जल्दी ही क्लासिक फिजिक में एक बहुत ही उभरते हुए नाम नजर आ रहे हैं। माइक ने यहाँ पे अपनी ऑफ सीजन अपडेट्स डाली और यहाँ पे ये बताते हैं इन्होंने शुरू कर दिया ऑफ सीजन, जहाँ पे वो बता रहे हैं इस टाइम उनके पंप्स बेहतर हो चुके हैं, अच्छे से वो खाना खा रहे हैं और वर्कआउट वॉल्यूम भी उन्होंने सब्सटेंशियली बढ़ा दी। दोस्तों जैसे कि हम लोग को मालूम है इस साल टेरेंस रफिन जो कि बहुत ही टॉप पे चल रहे थे क्लासिक फिजिक में, उनको भी डिफीट कर दिया था माइक समरफेल्ड ने। और माइक एक ऐसे उभरते हुए एथलीट हम लोग को नजर आए जो कि बहुत ही अच्छी पोटेंशियल लगते हैं क्लासिक फिजिक में। यहाँ पे माइक के स्ट्रक्चर के साथ साथ उनकी थिकनेस एकदम सेटिस्फैक्ट्री है क्लासिक फिजिक के लिए। और अब उन्होंने जब टॉप फाइव क्रैक कर लिया, अब यहाँ से अपनी प्लेसिंग को इंप्रूव करने का ही उनका मेन गोल होगा, जहाँ पे ओवरऑल थिकनेस इंप्रूवमेंट में ही वो सबसे ज्यादा काम करने वाले हैं। और देखना काफी इंटरेस्टिंग होगा कि फुल ब्लोन ऑफ सीजन में कैसी लगने वाली है उनकी फिजिक, क्योंकि यहाँ पे तो अभी से ही काफी ज्यादा बफ नजर आ रहे हैं, काफी ज्यादा थिक नजर आ रहे हैं। खैर अब ये सब क्लासिक एथलीट बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग बनाए दे रहे हैं क्लासिक फिजिक को। एंड आई थिंक इस साल CBum के लिए वापस से वो टाइटल को रिटेन कर पाना बहुत ही ज्यादा मुश्किल होने वाला है। और दोस्तों हमारी आखिरी अपडेट आती है कार्लोस थॉमस जूनियर की तरफ से। जब से एमेच्योर से प्रो में टर्न हुए हैं अभी तक इन्होंने अपना प्रो डेब्यू नहीं किया है। यहाँ पे जल्द ही हम लोग को कार्लोस थॉमस जूनियर दिखने वाले हैं स्टेज पे। यहाँ पे कुछ टाइम पहले ही ये खबर उठी थी कि न्यूयॉर्क प्रो में कॉम्पीट करने वाले हैं कार्लोस, लेकिन उस टाइम उनकी health सही नहीं थी जिसकी वजह से उन्होंने शो से बैक ऑफ कर लिया। और यहाँ पे ये अपडेट्स डाली हैं कार्लोस ने अपनी, जहाँ पे बहुत ही अमेजिंग लग रहे हैं। देखिए कार्लोस एक ऐसे bodybuilder हैं जो कि फ्यूचर हो सकते हैं मिस्टर ओलंपिया का। मैं ये तो नहीं कह रहा हूँ कि मिस्टर ओलंपिया जीत जाएंगे, लेकिन डेफिनेटली वो टॉप bodybuilder बन सकते हैं, वो टॉप कॉल आउट्स में आ सकते हैं। उनकी मसल बेलीज काफी अमेजिंग है, एकदम राउंड और फुल, जिसके साथ ही साथ उनका स्ट्रक्चर भी काफी अच्छा है। एक मास मॉन्स्टर होने के बावजूद भी उनकी वेस्ट छोटी है और करेंटली वो इस टाइम सबसे हाइप्ड bodybuilder है जिसने अपना प्रो डेब्यू नहीं किया है। और काफी लोग एक्साइटेड हैं इनको स्टेज पे देखने के लिए, इंक्लूडिंग मी। और जैसे ही अपना शो अनाउंस करेंगे मैं आप लोग को अपडेट कर दूंगा, उसके लिए आप लोग चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए आज की वीडियो को यहीं खत्म करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए। और हाँ, वो दो हज़ार छह मिस्टर ओलंपिया वाली वीडियो देखना मत भूलिएगा क्योंकि काफी मेहनत लगी थी उसमें। चलिए आज की वीडियो को यहीं खत्म करते हैं, मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।